नमस्ते बच्चों, shrutlekh की श्रृंखला का ये चौथा ऑडियो है। आज हम दो अक्षरों से बने हुए शब्दों तथा तीन अक्षरों से बने हुए शब्दों से पूरे पूरे सेंटेंसेस अर्थात पूरे पूरे वाक्य लिखेंगे। वाक्य खत्म होने पर आपको पूर्ण विराम लगाना अनिवार्य है। अनिवार्य है मतलब आपको ज़रूर लगाना है, ठीक है। एक लाइन में एक वाक्य को लिखेंगे, फिर अगली लाइन में जाएंगे। दो लाइन के बीच में एक लाइन को खाली छोड़ दीजिएगा। हर वाक्य के लिए एक नंबर डालते चलिएगा। आज के shrutlekh में मैं आपको लगभग आठ वाक्य बोलूंगी, खूब ध्यान से सुनिएगा और लिखना शुरू कीजिए। चलिए, पहला वाक्य, मदन, म द न, मदन, यह शहद चख, पूर्ण विराम। मदन, म द, द से दवात, म द न, मदन, यह शहद, शहद में श शलजम वाला बनेगा, चख। तो इस प्रकार पहला वाक्य पूरा हुआ। दूसरा वाक्य ध्यान दीजिएगा, सभी अक्षर एक बराबर बने। दो शब्दों के बीच में एक अक्षर जितना खाली स्थान छोड़ दीजिएगा। लिखिए दूसरा वाक्य, अमन, अ म न, अमन, इधर, इ ध र, इधर, मत, म त मत, झ ग ड़, झगड़, झ झंडे वाला झ है, ग फिर ड़, ड़ कैसे बनता है, ड, ड के नीचे बिंदी, ड़। अमन इधर मत झगड़, पूर्ण विराम। अगला वाक्य, गगन, ग ग न, गगन, चरण, चरण मतलब पैर, च र न, न मत यहां पर लगाएंगे ट ठ ड ढ ण, वो वाला ण, ठीक है। चरण म त मत, पकड़ प क ड़, ड के नीचे बिंदी ड़। तो वाक्य हो गया गगन चरण मत पकड़, पूर्ण विराम। अगला वाक्य, कमल क म ल कमल, वह व ह वह, कलम क ल म कलम, कलम मतलब पेन। कमल वह कलम पकड़, प क ड़, ड के नीचे बिंदी ड़, पकड़, पूर्ण विराम। कमल वह कलम पकड़। अगला वाक्य, रमन र म न रमन, नहर न ह र नहर, तक त क तक, टहल ट ह ल टहल। तो पूरा वाक्य हो गया रमन नहर तक टहल, पूर्ण विराम। बहुत बढ़िया। राइटिंग पर ध्यान दीजिए, स्पीड पर ध्यान दीजिए और अगला वाक्य लिखेंगे। जगन ज ग न जगन, चल कर प ह न पहन, जगन चल कर पहन, पूर्ण विराम। वाक्य को पूरा लिखने के बाद एक बार पढ़ लिया कीजिए, ध्यान से पढ़िए। आप बिना बोले भी पढ़ सकते हैं, पढ़िए। जगन चल कर पहन। बहुत बढ़िया। अगला वाक्य, खरल ख र ल खरल, उधर, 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 मत, म त मत, रख, र ख रख, खरल उधर मत रख। वाक्य खत्म हो गया है, इसलिए पूर्ण विराम लगा देंगे। अब आखिरी वाक्य लिखेंगे। कमर, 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 त क तक, कमर तक, ऊपर, ऊपर। ध्यान से सुनिएगा, ऊ की आवाज लंबी निकल रही है, इसलिए बड़ा ऊ लिखेंगे। ऊपर। और आखिरी शब्द उठ, उठ। अब यहां पर सुनिएगा, ऊ का साउंड छोटा है, थोड़ा सा है, कुछ ही देर के लिए है, तो छोटा ऊ लिखेंगे। उठ, कमर तक ऊपर उठ, पूर्ण विराम। इस प्रकार से आज के ऑडियो में हमने पूरे पूरे वाक्य लिखे, चार चार शब्दों के वाक्य लिखे हैं। ठीक है, मैं इसके साथ आपको एक इमेज भेजूंगी जिसमें अब आपको पता चल ही गया होगा कि आपको सेल्फ करेक्ट करना है। इसके बाद सेल्फ करेक्ट करने में आप अपने मम्मी पापा या किसी बड़े की मदद ले सकते हैं। ओके, वेल डन एवरीवन। मिल।